एक साल पहले ही लॉन्च हुई Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं मन हूं का कोई मुकाबला नहीं। फिर चाहे क्रॉसवर्ड बुक स्टोर्स या Amazon.in की बेस्ट सेलिंग चार्ट्स हों, मैं मन हूं कुछ भी हासिल करने की मास्टर चाबी। DeepAnswers, आपकी समस्या, Deep Trivedi के समाधान।
Sir, I have been listening to you for some time now and I have a question for you. You say that we need to give up ego completely. But if ego is completely erased, then the frustration increases. What should we do in such a situation? One more question, how to deal with an egoistic boss, especially a woman?
अभी थोड़ा सा आप अपने सिस्टम को समझें। अहंकार खत्म होने से frustration बढ़ता है, ये आप कहाँ से ले आए? दोनों बात ही अलग है। अहंकार खत्म होने से ज्ञान बढ़ता है, आत्मा मजबूत होता है, जीवन में मस्ती आती है। और frustration एक अलग ही चीज है। जो मनुष्य अपने जीवन से जितना परेशान है उतना ही वो फ्रस्ट्रेटेड है, है ना। जिसका जीवन अपने मन मुताबिक नहीं चल रहा है और मजबूरियों के माया जाल में उलझ चुका है, वो आदमी फ्रस्ट्रेटेड होता चला जाता है। और ऐसा फ्रस्ट्रेटेड व्यक्ति बात बात पे गुस्सा करता है और ढूंढता ही रहता है किसी को कि किस पर गुस्सा निकाले, किससे झगड़ा करे। सो frustration और अहंकार दोनों अलग अलग चीजें हैं। अब आपकी बात कि बॉस से कैसे निपटे, खास करके लेडी बॉस से। अभी आप उनसे निपटना क्यों चाहते हैं? कोई दंगल करना है? नहीं, आपको अपना काम करना है। यदि उनमें इंफीरियरिटी है, उनका Ego है, तो उनके घर में रहे। आपको दो कान दिए, एक से सुने एक से निकालें। जीवन का सीधा सिद्धांत आप क्यों नहीं अपना लेते कि बॉस is always right, जो होना है वो जाने, है ना। आप तो करना उतना करो और अपने घर जाओ, आपका उससे कोई संबंध नहीं है। और बेहतर है कि दूसरी अच्छी जॉब मिलती हो तो ये जॉब छोड़ दें, लेकिन जब तक दूसरी जॉब ना मिले ये जॉब मत छोड़ना, क्योंकि जीवन को किसी को दाव पर नहीं लगाना चाहिए। थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए। और आप अपने काम से काम रखेंगे, काम अच्छा करेंगे तो बॉस से दिक्कत क्यों होगी? और फिर भी होती है तो बॉस के घर पे कोई परेशानी होगी, उसके जीवन में परेशानी होगी, उसका शरीर खराब होगा, ये मानकर आप let go करें। आप अपने काम और जीवन से मतलब रखें। Thank you very much.
Krishna, मन और जीवन के मास्टर। कृष्णा एक प्रेमी, एक कलाकार, एक गुरु, एक राजनेता, एक व्यवसायी।
कृष्णा, शून्य से सृजन करने का एक श्रेष्ठ उदाहरण। कृष्णा, जो कठिनतम परिस्थितियों में भी हंसते हुए जीने की कला सिखाते हैं। कृष्णा, जिन्होंने जीवन का हर युद्ध जीता।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब।
मैं कृष्ण हूं। ये किताब कृष्ण के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं कृष्ण हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ atmanestore.com साथ ही सभी प्रमुख ई-कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
Deep Trivedi की मनुष्य के जीवन और उसकी साइकोलॉजी पर एक गहरी पकड़ है। मनुष्य जीवन के विभिन्न पहलुओं पर सर्वाधिक चर्चा करने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम पर है। मनुष्य जीवन का ऐसा कोई पहलू नहीं जिस पर उन्होंने खुलकर चर्चा ना की हो, जैसे कि path of life, personality, complex, guilt, love, expectation, partiality, acceptance, fear, hypocrisy, creativity, wealth, who is God, concentration, confusion, power of transformation, joy and success, mind and brain, day sleep, natural intelligence, change your future, ego, non violence, freedom. तथा DeepTalks ताओ ते चिंग के अंतर्गत Deep Trivedi द्वारा मशहूर चाइनीज फिलोसोफर लाओत्से के महान सूत्रों पर चर्चा। परिचय, समय, मन, सफलता, संकट, धर्म, राजनीति और DeepTalks Bhagavad Gita के अंतर्गत जीवन की किसी भी समस्या से निपटने के लिए Deep Trivedi द्वारा भगवद गीता के संपूर्ण 18 अध्याय पर चर्चा। आप ये तमाम डीवीडीज और सीडीज सुनकर अपना और अपने परिवार का जीवन बदल सकते हैं। ये तमाम डीवीडीज और सीडीज आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
हर बच्चे में सफल और महान बनने की संभावना छिपी होती है। सवाल बच्चे द्वारा अपनी प्रतिभा को निखारने का तथा सही परवरिश पाने का ही होता है। Deep Trivedi द्वारा लिखित रोचक ग्राफिक बुक्स पढ़िए। The story of Thomas Edison, अनपढ़ एडिसन के महान वैज्ञानिक बनने की दास्तान। नॉटिनेस टू ग्रेटनेस, स्टीव से स्टीव जॉब्स बनने की कहानी। Haughty to dainty, child psychology समझने हेतु शेर के बच्चे की कहानी। न सिर्फ बच्चों बल्कि हर माता पिता व टीचर के लिए भी आवश्यक ग्राफिक बुक्स हिंदी तथा अंग्रेजी में आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध।